जय हिंद बच्चों, गुड मॉर्निंग। लेटेस्ट अपडेट आई है हमारे पास, जो आपका वेटनरी वाले स्टूडेंट है उनका फेज़ थर्ड स्टार्ट हो चुका है। कहाँ से इसका मतलब काउंसलिंग कैसे होगी उसकी जानकारी मैं दूंगा, लिंक कब एक्टिव होगी उसकी भी जानकारी दूंगा, आपका न्यूनतम कट ऑफ क्या है, जो आप काउंसलिंग करने वाले हैं तो कितने मार्क्स पर इन्होंने थर्ड जो आपका स्टार्ट हो रहा है, जो थर्ड राउंड स्टार्ट हो रहा है मतलब फेज़ थर्ड, तो उसके लिए कितने न्यूनतम मार्क्स इन्होंने आपके लिए सेट किया है। और ठीक है, इसके साथ मैं आपको यह भी बताने वाला हूँ कि कितनी सीटें अवेलेबल है। तो आप लोग भूलिएगा नहीं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से शेयर कीजिएगा ताकि सभी विद्यार्थियों को बेनिफिट मिल सके। और एक महत्वपूर्ण जानकारी गाइस, आपके लिए मैंने क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिया है, जो आपकी आगामी एग्जाम, जो आपकी अप्रैल और अप्रैल में एग्जाम फॉर्म आने वाले हैं, उसके लिए मैंने अभी से ही आपके लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिया है। तो आप लोग वह क्रैश कोर्स जो मॉर्निंग नाइन बजे आपकी क्लास लगती है वह देखना मत भूलिए आप लोग, और इसे ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से शेयर करें। अंतिम चांस है गाइस, इसके बाद आपके पास कोई चांस नहीं बचेंगे, तो इस काउंसलिंग में भाग लेना मत भूलिएगा। आपको विशेष रूप से एक सूचना है। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ डायरेक्ट इसके ऑफिशियली जो हमने पीडीएफ यहाँ डाउनलोड किया है। तो यह है गाइस आपका आ, कितनी सीट अवेलेबल है। तो देखते हैं कितनी सीट अभी अवेलेबल है वेटनरी में। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ऑफिशियल साइट से डाउनलोड किया गया है, नानाजी देशमुख यूनिवर्सिटी साइंस यूनिवर्सिटी जबलपुर द्वारा ऑफिशियल साइट से मैंने डाउनलोड किया है। यहाँ पर आपकी टोटल सीटें कितनी है, तो देखिए गाइस एक सीट बची है आपकी जबलपुर में, और तीन सीट बची है आपकी महू में, और जो आपकी बची हुई सीट है रीवा में। तो रीवा में कितनी सीट बची है सर, तो रीवा में चौदह सीट बची है। अभी भी आपके चांसेस है, आपके पास टोटल कितनी सीट बची हुई है, तो सर हमारे पास अभी टोटल सीट बची है अठारह। कितनी, अठारह। तो अंतिम चांस है आपके पास, अगर कई विद्यार्थियों का सिलेक्शन नहीं हुआ हो तो जाकर वह जल्दी से अपनी काउंसलिंग कर लीजिएगा, और अपने कॉलेज प्रेफरेंस चेंज हो रहे होंगे तो वो भी कर लीजिएगा। अगर नहीं हो रहे होंगे तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट्स करें कि सर कॉलेज प्रेफरेंस चेंज नहीं हो रहे, उसके लिए भी हम लोग वीडियो बनाएंगे कि आखिर क्यों चेंज नहीं हो रहे हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ न्यूनतम मार्क्स इतने कितने सेट करके रखा है। चलिए सीट तो बता चुका है मैंने, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे जो आपकी जबलपुर में एक सीट बची है वो किस कैटेगरी की बची है, तो ओबीसी एफएफ की बची है गाइस। तो ओबीसी एफएफ वाले ही स्टूडेंट यहाँ डालिएगा, अन्यथा आपको यहाँ से वंचित कर दिया जाएगा। यहाँ पर इन्होंने कह दिया है। देखिए तीन सीट बची है आपकी कहाँ, महू में, तो उसमें से देखिए एक सीट बची है आपकी फिजिकल हैंडीकैप की बची है, और आपकी एक सीट बची है एस टी एफ एफ की बची है, और उसके बाद जो आपकी एक सीट बची है गाइस ये यू आर एफ एफ, मतलब ना यहाँ पर एस सी की सीट है ना ही डब्ल्यू ई एस की कोई सीट बची है, तो यहाँ पर भी आप लोग नहीं फिल कर सकते। चलिए बात कर लूँ नीचे, तो नीचे आ जाइए आप लोग। चौदह सीट कहाँ बची थी आपके रीवा में, तो रीवा में आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर सीटें अवेलेबल दिख रही है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर सभी सीटें अवेलेबल दिख रही है। अधिकतर सीटें जो आपकी चार सीटें बची है, यू आर फीमेल की चार सीटें बची हुई है यहाँ पर, और फिजिकल हैंडीकेप की एक बची हुई है, एस सी की एक बची हुई है, मेल फीमेल की एक दो बची हुई है गाइस। इस तरीके से एस टी बची हुई है, यहाँ पर ओबीसी भी बची हुई है गाइस, यहाँ पर फीमेल ओबीसी बची हुई है। तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी का अभी भी उन्हें वेटनरी करना चाहते हैं तो वह जो है जल्दी से अप्लाई करें, रीवा को पहले चूज़ करें, उसके बाद ही है जबलपुर और आप लोग महू को चुन सकते हैं। तो देखिए अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके बाद की प्रोसेस में।
ठीक है, तो इसके बाद की प्रोसेस बताइए सर। तो देखिए न्यूनतम कट ऑफ जितना आपको होना चाहिए तो उनके लिए भी इन्होंने पीडीएफ हमें प्रोवाइड कर दिया है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है तृतीय चरण के लिए के काउंसलिंग ऑनलाइन काउंसलिंग में पंजीयन हेतु न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स। तो आप लोग देख पा रहे हैं गाइस यहाँ पर न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स क्या है। तो जो इन्होंने फर्स्ट राउंड में दिया था तो इन्होंने चेंज नहीं किया गाइस। जो फर्स्ट राउंड में इन्हें कट ऑफ डिक्लेयर किया था तो उसी कट ऑफ के ऊपर ही यह जो है इन्होंने दिया है, इतने ही न्यूनतम मार्क्स आपके लिए होना चाहिए। चलिए एक बार पुनः बता दूँ मैं कि क्या क्या इन्होंने क्राइटेरिया रखा है। तो देखिए यूआर वालों के लिए तैंतीस मार्क रखा था इन्होंने, एस सी एस टी जो आपके कृषक वर्ग के स्टूडेंट है वो सभी जो इसमें भाग ले सकते हैं। और यूआर मेल फीमेल की बात करूँ तो तैंतीस और पचास मार्क रखा है इन्होंने। यूआर ईडब्ल्यूएस वाले और ओबीसी कैंडिडेट है इनका आपको पैंतालीस पचास मार्क्स, पचास मार्क्स ओबीसी कृषक के लिए रखा है। और एससी मेल फीमेल के लिए इन्होंने thirty marks, thirty nine, thirty nine marks इन्होंने रखा है। जो फर्स्ट राउंड में इन्होंने स्टार्ट किया था गाइस, ठीक है, जो फर्स्ट राउंड में इन्होंने स्टार्ट किया था कि आपके यही मार्क्स रहेंगे, तो यह बार बार यही पीडीएफ में प्रोवाइड करते हैं और यही जो है आपका न्यूनतम फाइनल फाइनल तक चला। जो आपका थर्ड राउंड आज स्टार्ट हुआ है तो उसके लिए जो है न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स इन्होंने यही सेट किया है। और नीचे भी इन्होंने निर्देश दे रखा है, क्या निर्देश दे रखा है देख लीजिए, एक बार पढ़ लीजिएगा। प्रवेश नियम शर्तें समय सारणी काउंसलिंग प्रक्रिया को आप लोग ये मतलब क्रिप्सो ऑनलाइन सर्विस के माध्यम से या E D V S U के डॉट ओ आर जी के माध्यम से भी आप लोग देख कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि तृतीय पंजीयन करते समय वेबसाइट की द्वितीय चरण के प्रवेश छात्र छात्रों का अपग्रेडेशन होने के पश्चात रिक्त सीटों का अवलोकन करें। तो देखिए अपग्रेडेशन हो चुका है, तो अपग्रेडेशन में क्या हुआ होगा तो आप लोग अपना रिजल्ट देख लीजिएगा अपग्रेडेशन का। और अपग्रेडेशन के बाद अपनी सीटें कितनी बची है, तो सर हमारे पास टोटल अठारह, चौदह या अठारह सीटें बची हुई है, तो आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद क्या है, तो उसके बाद सर प्रवेश छात्र छात्राओं द्वारा प्रवेश निरस्त कराए जाने पर वेबसाइट में प्रदर्शित रिक्त सीटों की संख्या में वृद्धि हो सकती है। अगर कई विद्यार्थी यहाँ पर जो है आप लोग एडमिशन करने के बाद उसे निरस्त कर देते हैं तो आपकी जो सीटें बची हुई है, ठीक है, जो आपकी सीटें बची हुई है उन्हें क्या है बढ़ा दिया जाएगा, इन्होंने यहाँ पर लिख रखा है। तो आप लोग भी, आप लोग सभी जो है इस काउंसलिंग में भाग ले लीजिएगा। अभ्यर्थी जिन्हें प्रथम चरण या द्वितीय चरण में पंजीयन करवा लिया है उन्हें तृतीय चरण में पंजीयन करवाने की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए गाइस, अगर आपने फर्स्ट और सेकंड में पंजीयन कराया है तो आपको जो है पंजीयन कराने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं है। और यह जो है आपको कहाँ जबलपुर के यह दिख रही है गाइस, जबलपुर से ही आपका पूरा यह प्रक्रिया पूर्ण होती है। तो चलिए मैं बता दूं कि लिंक एक्टिव हुई है या नहीं है। तो सर अब काउंसलिंग में कर सकते हैं या नहीं हम, जिन विद्यार्थियों ने यहाँ पर जो है पार्टिसिपेट नहीं किया अभी तक तो वह जो है पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। और एक विशेष बात बता दूंगा इस जिन्होंने यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट किया मतलब काउंसलिंग में भाग लिया था और इन्हें कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तो वह जो है क्या करे, तो गाइस उनके लिए भी जो है आप लोग क्या है ब्रांच प्रेफरेंस चूज़ कर सकते हैं अपने कॉलेज को जो है, जैसे कि आपने महू पहले चुना था तो आप रीवा चूज़ कर सकते हैं, तो इसके मॉडिफाई आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए उसके बाद बता दूंगा इसमें आपको कैसे आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन की जानकारी तो दे दिया मैंने, यूज़र पासवर्ड आपने बना लिया होगा, यहाँ से आप लोग सिंपली अपना यूज़र और आईडी पासवर्ड बना सकते हैं।
ठीक है गाइस, यहाँ पर आप लोग सिंपली यूज़र और पासवर्ड बना सकते हैं। यहाँ पर क्या करना है, यूज़र न्यू पर क्लिक करना है अगर आपको यूज़र पासवर्ड। फिर आ चुके हैं गाइस हम लोग सिंपली इसके ऑफिशियल साइट पर, क्रिप्स ऑनलाइन सर्विस के जो नानाजी देशमुख यूनिवर्सिटी साइंस है उसके ऑफिशियल साइट पर हम लोग आ चुके हैं। तो सर यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर अगर आपने यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं बना है तो आप लोग यहाँ से यूज़र आईडी पासवर्ड बना सकते हैं। जिन विद्यार्थियों ने काउंसलिंग एक बार कर चुका है, जिन्होंने फर्स्ट और सेकेंड राउंड में भाग ले चुका है, तो सर उनका क्या करेंगे, तो उन्होंने क्या करना है, उन्हें कुछ भी नहीं करना है, उन्हें ऑनलाइन जो है इस पर अपग्रेडेशन करना है। अगर उन्हें जो है अपना ब्रांच प्रेफरेंस चेंज करना है तो उसकी जानकारी मैं दे दूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको लॉगिन और यहाँ पर यूज़र आईडी पासवर्ड अपनी डालना होगा। तो चलिए सिंपली मैंने यहाँ पर अपना यूज़र आईडी डाल दिया है और यहाँ पर आपके सामने पासवर्ड भी मैंने पुट कर दिया है। चलिए यहाँ पर आपने यूज़र आईडी पासवर्ड डाल दिया है। जी हाँ सर, हमने यूज़र आईडी पासवर्ड डाल दिया है। सिंपली आपको लॉगिन करना है, तो इस तरीके से आपको लॉगिन करना है, इस पर क्लिक करना है। तो इसके बाद क्या करेंगे सर, तो इसके बाद एनिमल हस्बेंड्री आपका वेटनरी साइंस है, तो आपको क्या करना है, जो नए स्टूडेंट के लिए बता दूं मैं गाइस, नए स्टूडेंट क्या करेंगे, ऑनलाइन जो अप्लाई ऑनलाइन है उस पर क्लिक करेंगे। तो सर उसके बाद क्या होगा, तो यहाँ पर आपके इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेंगे, तो इंस्ट्रक्शन को आपको पढ़ लेना है। यहाँ पर सभी इंस्ट्रक्शन को पढ़ के ही आप लोग जो है चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। ये चेक बॉक्स दिख रहा है गाइस आपको, उस पर क्लिक करना है। उसे क्या करना है, इसे आगे बढ़ा आगे बढ़ा देना है। यहाँ पर क्या करेंगे सर, तो यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है। तो सिंपली मैं एक विद्यार्थी का यहाँ पर रोल नंबर डाल रहा हूँ गाइस। ठीक है, यहाँ पर मैं एक सिंपली एक विद्यार्थी का रोल नंबर पुट कर रहा हूँ और अभी अभी लिंक एक्टिव होगी तो डायरेक्ट उनका जो है फॉर्म खुल जाएगा, क्योंकि इन्होंने जो है फर्स्ट राउंड में भाग नहीं लिया है। तो अगर यहाँ पर लिंक एक्टिव होगी तो फॉर्म खुल जाएगा। देखिए अभी जो है क्या कह रहा है, candidate details not found, click check roll number. तो जी हाँ गाइस, इनका जो है अभी नहीं हो सकता। क्यों गाइस नहीं हो सकता, क्योंकि यह न्यूनतम कटाव के अंतर्गत नहीं आ सकते, इसलिए है इन, इनका जो है सिलेक्शन यहाँ पर नहीं हो पा रहा है। इसका आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें। अगर आप लोग न्यूनतम कटाव के अंतर्गत नहीं आ सकते, 39 मार्क्स अगर आपके कम से कम 39 मार्क्स नहीं है तो आप लोग इस काउंसलिंग में भाग नहीं ले सकते। इसका आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखेगा। तो उसके बाद क्या करेंगे सर, तो उसके बाद की प्रोसेस यह बता दूँ, जिन विद्यार्थियों ने एक बार काउंसलिंग में भाग ले, ले लिया है, अगर उन्हें अपना जो है उन्हें जबलपुर कॉलेज डाला तो उनको अब गैस रीवा कॉलेज डालना है, क्योंकि रीवा में सबसे ज़्यादा सीट है। तो सर अब क्या करें, तो यहाँ पर आप लोग चेंज ब्रांच प्रिफरेंस पर क्लिक करके यहाँ पर अपना रोल नंबर डालेगा और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ डालेगा। उसके बाद जो है आप लोग अपने कॉलेज को चेंज भी कर सकते हैं। जानकारी समझ में आ चुकी होगी, तो इस जानकारी को आप लोग अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक शेयर करेंगे और एक लाइक का बटन होगा इस वहाँ पर, वो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चलिए, और नए स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद गाइस।